महाराजा करण महाभारत के वीर योध्धा इन्हीं के नाम पर करणाल सहर का नाम पड़ा हुआ है दानवीर करण की नगरी करणाल हैलो दोस्तों सबसे पहले तो आप सब को मेरा नमस्कार और दोस्तों आज मेरा इस वीडियो बनाने का ताथ प्रेशर अप इतना है कि मैं आप सब के साथ एक खुसी सांज़ा करना चाहता हूं वह खुसी क्या है वह मैं आपको आगे दिखाऊंगा लेकिन उस शेपहले मैं आ आप लोग हो क्योंकि अगर आप लोग मेरी वीडियो नहीं वाच करते तो मैं इस मुकाम तक नहीं पहुंचता और यह वह लंब है जो हर एक यूटूबर की लाइफ में आता है और जिस दिन यह लंब हाता है वह बहुत खुस होता है इसलिए मैं भी बहुत खुस हूं यह वीडियो बना रहा हूं आप सब का धन्यवाद करने के लिए तो चलिए अभी मैं आपको दिखाता हूं वह खुसी क्या है और यूटूब ने मुझे क्या गिफ्ट दिया है तो वह मैं अभी आपको दिखाऊंगा यह देखिए दोस्तों गूगल वालों ने मेरा गूग पर करनलेख आया हुआ हूं और यहां से करनाल जाओंगा अपने दोस्त के ओफिस में और वहीं पर जाकर आपको यह एडिसंस पिन डालते हुए दिखाऊंगा प्यार फिर मैं आप सब का धन्यवाद करना चाहूंगा मेरी वीडियो वाच करने के लिए तो दोस्तों आप अपना प्यार मुझे पर यूहीं बरसात रही है मेरी हर एक वीडियो को ऐसे ही वाच करते रही है हम जल्दी अपना नेक्स्ट मुकाम हासिल कर लेंगे आपके सा जहां पर मैं यह वीडियो बना रहा हूँ वहां पर आप देख सकते हो भारत के वीर योधाओं के चित्र जो यहां पर बहुत सुन्दर लग रहे हैं आप भी यहां पर आचकते हो यह करना लेक का सुन्दर द्रिश्य है जो कि चंदिगड हाईवे पर पड़ता है यहां पर आप वोटिंग वोगारा भी कर सकते हो यह देखिए कुछ लोग यहां पर वोटिंग भी कर रहे हैं आप यहां हमारे पिछे महाभारत के वीर युद्धा करन जी का चित्र देख सकते हो करन लेक जो की करन के नाम से ही मशुबूर है कहा जाता है कि यह है वह है स्रोवर है जहां पर करन जी सनान करने के बाद कुछ ना कुछ दान दिया करते थे महाराजा करन महाभारत के वीर युद्धा इन्ही के नाम पर करनाल सहर का नाम पड़ा हुआ है दानवीर करन की नगरी करनाल दोस्तों गुगल एडिसंस पिनाने के बाद अब हमें इंतजार रहेगा अपनी फर्स्ट पेमेट का कि कब यूटूब हमारी फर्स्ट पेमेट भेजता है जल्दी ही हमारी फर्स्ट पेमेट आएगी या हमें इंतजार करना पड़ेगा वह वीडियो भी हम आपके साथ सांजय करेंगे जैसे ही हमारी फर्स्ट पेमेट आएगी तो तब तक राम राम जैसे राम अब बाद में और दोड़ेशन फर्गूबर कि और दन्यावाद समीटी का थैंक यू कि बाद में और वह जब दे लिया का थीक है और बताओ बजदी